Hello and welcome to MyNutritiousRecipes. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। शुरू करते हैं अपनी आज की recipe. तो ये देखिए, मैंने एक बोल भर के देसी घी लिया है, उसमें डाल देंगे हरी मूंग की दाल का आटा एक बोल भर के। ये मैंने हरी मूंग की दाल को पहले गीले कपड़े से साफ़ किया और मिक्सी में ग्राइंड करके बनाया है और उसे छान भी लेना है आपको ग्राइंड करने के बाद में। तो देखिए, अब हम इसे रोस्ट करेंगे इसके अंदर। बहुत ही धीमी आंच पर करना है। आप ये कलर देखिए कितना अच्छा आया है। हमें इसमें फूड कलर की ज़रूरत नहीं है, कोई भी केसर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वैसे भी इसका कलर बहुत अच्छा आ रहा है। लो फ्लेम पर हमें इसे सेकते रहना है और हिलाते भी रहना है। जब ये थोड़ा ब्राउन होने लगे और हमें पता चले कि ये सिक गया और स्मेल भी आने लग जाए, तब हम इसमें डाल देंगे पानी। इसलिए हम गर्म पानी करके रख देते हैं। इसमें करीब तीन बोल पानी डाला है मैंने। आप थोड़ा सा ज़्यादा पानी गर्म करके रख दीजिए। कभी-कभी दाल वैसी होती है कि हमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालना पड़ता है उसमें। तो ये देखिए कलर चेंज हो गया है। अब अब हम इसमें डाल रहे हैं गर्म पानी। इस तरह से हमें डालना है, थोड़ा-थोड़ा हिलाते भी रहना है। अब ये सारा पानी सोख लेगा, उसके बाद में हम मैं बताती हूँ आपको क्या करना है। हमें हिलाते भी रहना है। ये देखिए सारा पानी सोख लिया है, कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी हम इसमें डालेंगे शुगर। शक्कर हमने एक बोल ली है, जितना हमने घी लिया है उतना ही हमने आटा लिया है और उतनी ही शक्कर ली है। सिर्फ पानी हमने तीन बोल लिया है क्योंकि हमें इसका एक एक दाना को पकाना भी था। halwa हमारा सॉफ्ट भी होना चाहिए और एकदम टेस्टी भी होना चाहिए। अब आप चाहें तो रोस्ट करके ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ भी ऐड नहीं किया है, आप जो भी गार्निश करना चाहें कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से बन रहा है हमारा halwa. सारी शुगर भी मेल्ट हो गई है और घी भी बाहर निकलने लगा है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। एक मिनट के लिए हमें इसे हिलाते रहना है क्योंकि नीचे फिर पैन बहुत गर्म हो जाता है। तो अब हम सर्व करते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। कोई भी बिना फूड कलर के भी इतना अच्छा halwa बन सकता है और बिना मेहनत के, बहुत ही कम मेहनत भी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching.